नमस्ते दोस्तों मैं समीर गोयल जैपुर्द पिंक सिटी चैनल पर आपका स्वागत करता हूँ घर में बने आचार का स्वाद कभी भी बाजार में मिल ही नहीं सकता आईए आज बनाते हैं बिना तेल वाला आम का खटा मीठा आचार इसके लिए हम लेंगे एक किलो कैरी यानि कच्चा आम, 250 ग्राम चीनी, दो बड़े चमच मेथी दाना, दो बड़े चमच सौफ, दो बड़े चमच कलोंजी यानि ब्लैक सीड्स, दो छोटे चमच लाल मिर्च पाउडर, दस कलियां लहसुनकी, तीन तेज पत्ते, एक छोटा चमच केसर और स्वाथ के लिए नमक, आम का खटा मीठा अचार बनाने के लिए कैरी को छील कर कद्दू कस कीजिए, अब एक सूखे जार में कद्दू कस की हुई कैरी, नमक और चीनी डाल कर दो दिन धूप में रखिए, दो दिन बाद इसमें बाकी सारे इंग्रेडियंट्स डाल कर अच्छी तरह मिक्स कीजिए, और साथ दिन के लिए फिर से तेज धूप में रखिए, के लिए वे ङुप में बाकी साथ देखिए, फट्ड़ में जुप भादा साथ झाल कर दो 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 दो. शांदार बिना तेल वाला आम का खटा मीठा अचार खाने के लिए तयार है इसकी शेल्फ लाइफ एक साल से भी ज्यादा है इसलिए आप इसे ज्यादा क्वांटिटी में एक ही बार में बना कर भी रख सकते हैं एसी ही और भी कई सारी डिलीशेस और इजी रेसिपीज देखने के लिए यहाँ क्लिक कीजिए